Super soft spongy eggless cake बना लेंगे। बहुत ही मज़ेदार ये केक बनता है। बच्चों के लिए आप इसको बना सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है। बस आपने मेजरमेंट्स को कम्प्लीटली फॉलो करके बनाना है तो आपका भी केक इतना ही मज़ेदार, जालीदार बनेगा। ये देखिए इसकी जाली मैं आपको बता रही हूँ कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी केक बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये मज़ेदार सा फ्रूट केक। तो ये फ्रूट केक बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे tutti fruitty ली है, एक 1/4 cup के जितनी है, लाल और ग्रीन कलर की मैंने ली है। इसमें थोड़ा सा हम मैदा मिला के रखेंगे ताकि ये जब हम केक में डालेंगे तो ये नीचे बॉटम में स्टिक ना हो जाए। अब हम बैटर मिक्स करेंगे केक का। तो यहाँ पर मैंने लिया है 3/4 cup दही और इसको अच्छे से फेंट लेंगे। सारी चीज़ें आपने जो भी केक में डालनी है वो रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए। अगर आपका दही फ्रिज वाला है तो आप इसे पहले निकाल के रूम टेम्परेचर पे रखिए और फिर केक में मिक्स करिए। और 3/4 cup ही हम इसमें ऑयल डालेंगे। ऑयल आपने रिफाइंड ऑयल डालना है, कोई भी किस्म का फ्लेवर ऑयल इसमें आप नहीं डाल सकते वरना उसका फ्लेवर केक में आ जाएगा। और अच्छे से दही और ऑयल के एक हो जाने तक हमने इसको विस्क कर लेना है। मैंने यहाँ पे छोटा विस्कर यूज़ किया है, लेकिन आप चाहें तो हैंड ब्लेंडर यूज़ कर सकते हैं या फिर हाथ से जो विस्कर होता है वो। अब 3/4 cup पाउडर शुगर मैंने इसमें ऐड कर दी है और इसको भी हम अच्छे से विस्क कर लेंगे। ग्राइंडर में आप शक्कर को पीस लीजिए और केक में मिक्स कर दिए। अब देखिए शक्कर, दही और ऑयल अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा येलो फूड कलर। मैं यहाँ पे जेल बेस्ड केक का फूड कलर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो पाउडर कलर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जेल बेस्ड कलर का ज़्यादा अच्छा लुक आता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे, छन्नी रख दी है मैंने। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 एंड 1/4 cup मैदा, यानी 1 कप भर के मैदा और फिर 1/4 cup मैदा ऐड करेंगे। और छन्नी रखने से बहुत ही जालीदार केक बनेगा। अब इसमें ऐड करेंगे 3/4 टीस्पून Baking powder और 1/4 टीस्पून Baking soda. जो खाने का सोडा होता है वो बस 1/4 टीस्पून डालना है। अब हम इसको अच्छे से छान लेंगे। मैंने जैसे कहा छानने से बहुत ही ज-, अच्छा जालीदार केक बनेगा। तो मैदा मैंने छान लिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहे तो इसे विस्कर से या हाथ से मिक्स कर दीजिए। मैंने यहाँ पे हैंड विस्कर का ही यूज़ किया है। अब ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया था बैटर, तो हम इसमें हाफ कप के जितना दूध डालेंगे। दूध भी आपने रूम टेम्परेचर पे ही डालना है। अब हम इसमें 3 ड्रॉप्स Pineapple essence के डालेंगे। अगर आपके पास में मिक्स फ्रू-, मिक्स फ्रूट का एसेंस हो तो आप वो ऐड कर सकते हैं, उससे और भी अच्छा फ्लेवर आएगा केक का। अब इसमें जो हमने tutti fruitty पहले से आटे में मिक्स करके रखी है मैदे में, वो ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो केक का बैटर अच्छे से रेडी हो गया है। जब मैंने केक की मिक्सिंग स्टार्ट की थी तभी मैंने प्री हीट कर लिया था oven को 160 डिग्री पे 10 मिनट के लिए। अब oven भी तैयार है, तो चलिए केक को बेक कर लेंगे। मैंने यहाँ पे केक टिन लिया हुआ है। इसको हम अच्छे से पहले ऑयल से ग्रीस कर देंगे और उसके ऊपर से थोड़ा सा ड्राई फ्लोर यानी सूखा आटा डाल देंगे। इसकी वजह से केक जल्दी से इसमें से निकल जाएगा। अब इसमें हम केक का बैटर डाल देंगे।
केक के बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, इस तरह से रिबन कंसिस्टेंसी का केक का बैटर होना चाहिए। और ऊपर से हमने जो टूटी फ्रूटी थोड़ी सी बचाई थी वो भी हम डाल देंगे ताकि बहुत ही अच्छा लुक आए केक का। अब मैंने 160 डिग्री पर oven को प्री पहले से ही प्रीहीट किया था। 160 डिग्री पर ही हमने इसको आधे से पौन घंटे के लिए यानी 30 टू थर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स तक हमने इसको बेक कर लेना है। तो आप अपने oven के टेम्परेचर के हिसाब से इसे बेक कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे oven का यूज़ किया, आप चाहें तो बिना oven के भी इस केक को बना सकते हैं। उसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी शेयर की हुई है, बिना oven के केक को कैसे बेक करना है। मैं लिंक शेयर कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहाँ से देख के बिना oven के भी सेम केक को बना सकते हैं। अब 40 मिनट के बाद में मैंने इसको चेक कर लिया है तो केक बहुत ही अच्छे से बेक हो गया है। तो चलिए अब हम इसको निकाल लेंगे केक को। केक को निकाल के हमने इसको पहले ठंडा कर लेना है। केक के रूम टेम्परेचर पे आने के बाद ही हमने इसको अनमोल्ड करना है, वरना गरम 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 केक को आप निकालने जाएंगे तो ये टूट जाएगा। तो अब केक अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब हम इसके जो साइड्स है उसको लूज़ आउट कर देंगे इस तरह से नाइफ़ की मदद से, और अब हम इसको फ्लिप कर देंगे। तो बहुत ही अच्छा केक तैयार हो गया है, जालीदार। ये देखिए कितनी आसानी से ये केक निकल गया है और कितना जालीदार और फूला फूला हुआ केक बनकर तैयार है। बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट केक बना है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए और बच्चों के स्नैक के लिए भी आप इसको बना सकते हैं। ये देखिए कितनी जाली इसकी अच्छी बनी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए ये फ्रूट केक की रेसिपी। और फ्रूट केक को मैं यहाँ पे आपको काट काट करके भी बता रही हूँ कितना टेस्टी बना है। तो फ्रूट केक की ये इजी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको केक की रेसिपी अच्छी लगेगी, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching.